नमस्ते, आज की हमारी वीडियो है प्रत्यय के ऊपर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि प्रत्यय किसे कहते हैं और इसके उदाहरण भी आपको मैं बताऊंगी। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि प्रत्यय क्या होता है। इसकी परिभाषा है, मूल शब्द के पीछे लगने वाले शब्दांश प्रत्यय कहलाते हैं। तो आपको जब मैंने उपसर्ग करवाया था तब मैंने आपको बताया था कि मूल शब्द के आगे लगने वाले शब्दांश को उपसर्ग कहते हैं। इसी प्रकार मूल शब्द के पीछे लगने वाले शब्दांश को प्रत्यय कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर आई, मीठ के पीछे आई लगाने से मिठाई बन गया, बुन के पीछे आई लगाने से बुनाई बन गया और कम के पीछे आई लगाने से कमाई बन गया। तो इस प्रकार हम कोई भी शब्द हो उसके पीछे अगर हम प्रत्यय लगा देते हैं तो उसका अर्थ ही भिन्न हो जाता है। तो मूल शब्द के पीछे लगने वाले शब्दांश को ही हम प्रत्यय कहते हैं। इनको लगाने से मूल शब्द का अर्थ भी भिन्न हो जाता है। तो आइए बाकी उदाहरण देख लेते हैं। आवट, आवट जैसे ये एक प्रत्यय है। सजावट, थकावट, लिखावट, ये इसके उदाहरण हैं। अगला है आहट, चिल्लाहट, घबराहट, मुस्कुराहट, ये इसके आहट के उदाहरण हैं। ता, कविता, सुंदरता, देवता। अगला है कर, देखकर, सुनकर, पढ़कर। अगला प्रत्यय है इन, सुनारिन, मालिन, धोबिन। इसके बाद है ई, चाची, बेटी, नारी। अगला है इया, बिटिया, बुढ़िया, चूहिया। अगला है आ, मैला, प्यासा, ठंडा। अगला है वान, दयावान, धनवान, बलवान। आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा कि प्रत्यय किसे कहते हैं और इसके उदाहरण भी आपने देख लिए होंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप देख पाएँ। धन्यवाद।